हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव सिन्हा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने इंस्टीट्यूट अरविंद इंस्टीट्यूट में। दोस्तों, पिछले कुछ समय से हमारी संस्था आपके लिए अच्छे-अच्छे वीडियोस को ला रही है और मैं आपके लिए english के अच्छे-अच्छे क्लासेस को कंडक्ट भी कर रहा हूं, जहां आज हम बात करने वाले हैं vocab के सेक्शन के लो-, के बारे में। सबसे बड़ी बात दोस्तों अगर हम करते हैं तो आज की क्लास हमारी रिलेटेड होगी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से, जहां पर हम बात करेंगे साथ ही साथ कुछ rootwords की। rootwords का मतलब होता है दोस्तों जिसके द्वारा कई सारे words का निर्माण होता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपको rootwords की जानकारी है तो आप किसी एक रूट वर्ड से ही कई सारे words को फॉर्मेशन कर सकते हो। इसलिए आज की क्लास आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एक तरह के रूट वर्ड से अगर हमारे कई सारे words के फॉर्मेशन हो जाते हैं तो हमारे लिए कहीं ना कहीं ये क्लास काफी बेनिफिशियल होने जा रही है। तो आपके समय को बचाता हूं दोस्तों और शुरू करता हूं आज की क्लास को। सबसे पहली बात अगर हम बात करेंगे आज के रूट वर्ड में, तो सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया है, तो स्टार्ट हमने किया है भगवान से ही, जहां पर गॉड रिलीजन की बात हो रही है। किसी भी काम में अगर शुरुआत भगवान के नाम से हो तो जाहिर सी बात है चीजें अच्छी होती हैं। तो इसीलिए अगर हम बात करते हैं गॉड या रिलीजन के रूट वर्ड के बारे में, सबसे पहली बात अगर दोस्तों यहां पर आपसे की जाए तो थी का मतलब गॉड या रिलीजन से होता है। When you talk about God या रिलीजन तो उस कंडीशन में हम लोग थी रूट वर्ड का यूज करते हैं। आपको ध्यान रखना है कि गॉड की बात होगी तो थी का यूज किया जाएगा। समटाइम्स आपको थी के स्थान पे थियो भी दिखाई देता है। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति किसी भी काम को कर रहा है तो उस व्यक्ति के नाम के साथ आईएसटी को जोड़ा जाता है। जैसे साइकोलॉजिस्ट की बात की जाती है, फिजियोथेरेपिस्ट की बात की जाती है। तो इस तरह से किसी भी जगह पे जहां व्यक्ति उस कार्य को कर रहा है तो हम वहां पर उस व्यक्ति को करने के लिए उस व्यक्ति के नाम के साथ आईएसटी का यूज करते हैं। अब जैसे अगर आप बात करते हो भगवान से संबंधित कुछ words जो कि एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों पहले वर्ड की जो कि थीस्ट लिखा है। हमारे क्षेत्र के बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको दिक्कत होती है words को लर्न करने में। अगर उनको rootwords की, की सहायता ना दी जाए, rootwords ऐसे words जिनकी सहायता से आप क्या कर सकते हो, words को काफी आसानी से तैयार कर सकते हो, क्योंकि rootwords जो कि कहीं ना कहीं लैटिन या ग्रीक से हमको देखने को मिलते हैं, जिनके द्वारा कई सारे words का फॉर्मेशन हो जाता है। अब अगर हम बात करते हैं सबसे पहले वर्ड थीस्ट की, तो थीस्ट का मतलब होता है meaning the one who believes in God. कहने का मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जो कि भगवान में विश्वास करता है, जिसे हिंदी में हम आस्तिक के नाम से जानते हैं। जो व्यक्ति ईश्वर में विश्वास करेगा उस व्यक्ति को हम थीस्ट कहेंगे। मतलब any person who believes in God, जो भगवान में विश्वास करता है उसे हम थीस्ट के नाम से जानते हैं। दूसरी बात यहां पर बात होगी कि ऐसे लोग जो कि भगवान में विश्वास नहीं करते हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां यह है कि अगर थीस्ट के पहले हम इस प्रीफिक्स को जोड़ देते हैं, आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप थीस्ट के पहले आप इस प्रीफिक्स को जोड़ देते हैं तो आपको सीधे सीधे इसका अपोजिट वर्ड, आपको इसका एंटोनिम मिलता है। जहां पे थीस्ट का एंटोनिम या अपोजिट की हम बात करते हैं तो आपको वर्ड मिलता है अथिस्ट। अथिस्ट का मतलब नास्तिक से होता है, मतलब वह व्यक्ति जो कि भगवान में विश्वास नहीं करता है। तो दो तरह की words को हमने देखा जहां पे अथिस्ट और इसके अलावा थीस्ट को देखने का हमने काम किया। अगर छात्रों मैं आपसे बात करूं, मैं थोड़ी सी चीजें आपको इसके अलावा अगर समझाने का काम करूं तो मैं आपसे कहूंगा बच्चे कि जब भी आप बात करते हो मोनो की, तो मोनो का मतलब होता है एक से। अगर आप बात करते हो बाई या डाई की तो यहां हम बात करते हैं दो की। अगर बात आप करते हो ट्राई की तो हम बात करते हैं थ्री की। अगर आप बात करते हो क्वाड तो इस कंडीशन में क्वाड को कहा जाता है फोर, और इसके साथ ही हम और भी नंबर्स को बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर हम कई सारी संख्याओं के एक साथ बात करते हैं, जहां हम मेनी की चर्चा करते हैं, तो इसे हम पॉली के नाम से जानने का काम करते हैं। ये सारे ऐसे rootwords हैं जो आपको किसी भी वर्ड के फॉर्मेशन में आपको बनाने में काफी ज्यादा मदद करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करने जा रहे हैं जहां पर english पूछता है तो आप इन चीजों पर ध्यान दे सकते हैं। जहां मोनो का मतलब एक से, बाई डाई का मतलब दो से, ट्राई का मतलब तीन से, क्वाड का मतलब चार से और पॉली का मतलब कई सारे से, मेनी से होता है। अब यहां पे बच्चे अगर हम बात करते हैं ऐसा व्यक्ति जो केवल एक भगवान में विश्वास करता है, ऐसा व्यक्ति जो एक भगवान में विश्वास करता है, तो आप देखो मोनो का मतलब एक से हो गया, थीस्ट का मतलब भगवान में विश्वास करने वाला व्यक्ति हो गया। तो अगर इस तरीके से देखा जाए मोनोथिस्ट किसको कहा जाएगा, तो monotheist means the one who believes in one God, मतलब ऐसे रिलीजन के लोग या फिर ऐसा कोई धर्म जिसमें केवल एक ईश्वर की पूजा की जाती है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति जैन धर्म को मानता है, कोई व्यक्ति बौद्ध धर्म को मानता है, कोई व्यक्ति किसी अन्य धर्म को मानता है, जहां केवल एक ईश्वर है, तो जहां पर एकेश्वरवाद चलता है, जहां पर हम एक की चर्चा करते हैं, उसे हम लोग मोनोथिस्ट के नाम से जानते हैं। मतलब ऐसी कम्युनिटी, ऐसा कोई व्यक्ति जो केवल एक ईश्वर को मानता है, उसे हम मोनोथिस्ट के नाम से जानते हैं। और ये वर्ड आपसे एग्जामिनेशन में पूछेगा कि a person who believes in a god, एक भगवान में विश्वास करते हैं तो हम उसे मोनोथिस्ट के नाम से जानने का काम करते हैं। अगला वर्ड दोस्तों पूछ रहा आपके सामने, पॉलीथिस्ट किसे कहा जाता है। मुझे पूरा उम्मीद है, पक्की तरह से मुझे पता चल चुका है कि मेरे छात्रों आपको पता चल गया होगा कि अगर मोनोथिस्ट का मतलब एक भगवान में विश्वास करने से है, तो अगर सर ने हमको बताया है कि पोली, पॉली का मतलब कई सारे से होता है, मेनी से होता है, तो इस कंडीशन में पॉलीथिस्ट की बात हो रही है, तो पॉली का मतलब मेनी से है और पॉलीथिस्ट का मतलब उस व्यक्ति से होगा जो व्यक्ति कई सारे भगवान में विश्वास करता है। तो ऐसा व्यक्ति जो कई सारे ईश्वर में विश्वास करता है, who believes in many gods, is called polytheist. अब हम बात करते हैं पैंथीस्ट के बारे में। पैन, पैन को अगर आप एक रूट वर्ड के रूप में देखते हैं तो पैन का मतलब भी होता है ऑल ओवर से। ऑल ओवर का मतलब बच्चे ये हुआ कि ऐसी कोई चीज जो पूरे हर जगह, मतलब पूरे दुनिया में या हर जगह आपको हर प्लेस पर देखने को मिलती है। कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे हम लोग बात करते हैं पैंडेमिक की, हम बात करते हैं पैनेसिया की, या हम बात करते हैं पैंथिस्ट की। पैन का मतलब हम लोगों ने देखा ऑल ओवर होता है, इसलिए पैंथिस्ट का मतलब वह व्यक्ति होता है जो हर रिलीजन के गॉड में विश्वास करता है। मतलब अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो हर तरह के भगवान में विश्वास करते हैं, हर धर्म के ईश्वर में आस्था रखते हैं, सभी का सम्मान करते हैं, तो उस कंडीशन में आपके लिए हम वर्ड ला सकते हैं पैंथिस्ट। तो थीस्ट वर्ड को हमने बड़े आसानी से समझा। सबसे पहले थीस्ट जो कि भगवान में विश्वास करता है, अथीस्ट जो भगवान में विश्वास नहीं करता है, मोनोथीस्ट जो एक ईश्वर में विश्वास करता है, पॉलीथीस्ट जो कई सारे ईश्वर में विश्वास करता है, जैसे हिंदू धर्म में कई सारे देवी देवता होते हैं और उनमें विश्वास किया जाता है, तो हम उसे पॉलीथिस्ट कहते हैं। और अगर आप बात करते हो ऑल ओवर रिलीजन के सभी धर्मों के देवताओं की, तो इससे बच्चे हम लोग जानते हैं पैंथिस्ट के नाम से। बात करते हैं अगर हम लोग अगले रूट वर्ड से संबंधित words पे, तो यहां पर अगला जो आपको रूट वर्ड मिल रहा है प्यारे बच्चों, वो आपको लॉजी मिल रहा है। लॉजी, किसी भी प्रकार के साइंस को अगर आप देखिए तो आपको लॉजी वर्ड मिल जाएगा। लॉजी का मतलब किससे होता है? स्टडी ऑफ समथिंग से होता है, जिसका मतलब हम किसी ना किसी चीज के साइंस से अर्थ लगाते हैं। When you talk about the study of something, उसे हम कहते हैं क्या? लॉजी। जब हम किसी भी चीज का साइंस का बात अगर बात करते हैं, हाँ, और अगर वो व्यक्ति उसके अध्ययन करता है तो लॉजिस्ट हो जाएगा। जैसे दोस्तों सबसे पहली बात है थियोलॉजी। अभी पिछले बार में हम लोगों ने चर्चा किया कि थी या थियो का मतलब ईश्वर से होता है। तो बच्चे अगर आप लोग को ये कहा जाए कि थियोलॉजी क्या होता है, तो आप सीधे कहोगे कि थियो का मतलब भगवान से है, रिलीजन से है, तो थियोलॉजी का मतलब बच्चे किससे होगा? स्टडी ऑफ रिलीजन से। मतलब अगर हम बात करते हैं धर्मशास्त्र की, अगर हम बात करते हैं ईश्वर के अध्ययन के बारे में, हम धर्म का अध्ययन करते हैं, ईश्वर का अध्ययन करते हैं, तो उस कंडीशन में इसे हम लोग थियोलॉजी के नाम से जानने का काम करते हैं। इसके अलावा अगर दोस्तों बात किया जाए एंथ्रोपोलॉजी के बारे में कि एंथ्रोपोलॉजी क्या होती है, तो जरा आप लोग समझिएगा।
सबसे पहले बच्चे आपको मैं एक चीज समझाता हूं कि एंथ्रोप का मतलब, अगर हम यहां rootwords को देखते हैं तो एंथ्रोप का मतलब जो होता है वो ह्यूमन से होता है। एंथ्रोप का मतलब ह्यूमन से होता है, ह्यूमन। एंथ्रोप का मतलब अगर ह्यूमन से है तो आज के ह्यूमन की बात नहीं, बात होती है जहां पर आप कहते हो कि मनुष्य का विकास कैसे हुआ उसके अध्ययन बारे में पढ़ते हैं कि मनुष्य कैसे होमोसेपियन से या पुराने तरीका जैसा व्यक्ति का स्वरूप था वहां से कैसे उसका विकास हुआ, हम इसके बारे में अध्ययन करने का काम करते हैं। जैसे बच्चे एंथ्रोपोलॉजी की बात की जाए तो यहां पे लिखा है anthrope means human being, so anthropology means study of human being. और मैं इसमें बच्चे एक बात और आपको जोड़ूंगा, as an animal. As an animal का मतलब हो गया कि जैसे जानवर के रूप में, पशु के रूप में मनुष्य पहले कैसा था और धीरे-धीरे उसका कैसे विकास हुआ, इसको हम लोग एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत पढ़ने का काम करते हैं, जहां मानव विज्ञान, मानव शास्त्र मनुष्य के संरचना के बारे में, मनुष्य के विकास के बारे में, विभिन्न उन सभी पीरियड्स के दौरान व्यक्ति कैसे आगे बढ़ा, कैसे उसमें परिवर्तन आया, उसकी अध्ययन की जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चे अगर हम मॉर्फोलॉजी के बारे में, मैं आप लोगों से बच्चे जरूर कहूंगा कि आप लोग सभी words के rootwords को जरूर अपने नोटबुक में आप नोट कर लो कि मॉर्फ क्या है। अगर आपको यह पता है एग्जाम में, क्योंकि आपको फोर ऑप्शंस मिलने वाले हैं, अब आपको फोर ऑप्शंस मिलने वाले हैं तो अगर मुझे रूट वर्ड की जानकारी होगी कि इस वर्ड के लिए ये रूट वर्ड है, जैसे बच्चे मॉर्फ का मतलब स्ट्रक्चर दिया गया है और एग्जाम में आपके आ गया कि स्ट्रक्चर के बारे में कोई क्वेश्चन, तो अगर आप जानते हो कि स्ट्रक्चर का रूट वर्ड मॉर्फ होता है तो इन दैट कंडीशन आप वहां पर अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन जा सकते हो। अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन जाने की अगर हम बात करेंगे तो यहां पर आपके सामने एक वर्ड आ गया मॉर्फोलॉजी। मॉर्फ का मतलब बच्चे होता है स्ट्रक्चर, इसलिए मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है बच्चे स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर, जहां पर हम बात करते हैं कि किस प्रकार से हम किसी स्ट्रक्चर का संरचना विज्ञान की अगर बात करते हैं तो कैसे हम किसी भी संरचना की चर्चा कर सकते हैं। अब यहीं पर बच्चे मैं इसको थोड़ा सा आपके साथ अलग कर दूं इसको, इस पोर्शन को, तो देखा जाए तो यहां लिखा है जूमॉर्फिज्म। अब अगर जूमॉर्फिज्म में कोई बात हम करते हैं तो इसको भी आप तोड़कर देख लीजिए। जूमॉर्फिज्म को अगर आप इसे तोड़ तोड़ते हैं तो आप यहां पे पहले जू एक वर्ड देखेंगे, फिर यहां पे मॉर्फ की बात अगर आप करेंगे। अब देखो यहां पे जूमॉर्फिज्म की अगर चर्चा की जाए प्यारे बच्चे, तो जू का मतलब किससे होता है?
एनिमल से। मॉर्फ का मतलब हो जाएगा किससे? स्ट्रक्चर से। तो जब भी आप एनिमल्स के स्ट्रक्चर की बात करोगे, जूमॉर्फिज्म मीनिंग मींस गिविंग हो जाएगा एनिमल स्ट्रक्चर टू गॉड। जब भी आप यहां पर बात करेंगे एनिमल स्ट्रक्चर टू गॉड, मतलब जहां पर एनिमल स्ट्रक्चर दिया गया किसको? गॉड को, उसे हम जूमॉर्फिज्म के नाम से जानेंगे। तो जब भी स्ट्रक्चर की बात हो, एनिमल संबंधित हो, तो ROOT WORD से आप इसको आराम से कर सकते हो। अगली बात कर रहा है अमॉर्फिक। अभी मैंने आपको बताया था, थोड़ी देर पहले मैंने आपसे चर्चा की थी कि अगर आप यहां पर बच्चे, आप यहां देखते हो कि आप यहां एक प्रीफिक्स लगा दे रहे हो, अ लगा दे रहे हो, तो थीस्ट का अपोजिट वर्ड बन रहा है। थीस्ट में आपने प्रीफिक्स अ जोड़ दिया तो अथिस्ट बन गया। तो उसी प्रकार से अगर कहीं पे अमॉर्फिक की बात की जा रही है, मॉर्फ का मतलब स्ट्रक्चर से होता है, मॉर्फ का मतलब स्ट्रक्चर से होता है, और उसके पहले आपने अ लगा दिया तो इसका मतलब हो गया कि कोई भी ऐसी चीज जिसको स्ट्रक्चर नहीं दिया गया है। तो अमॉर्फिक मीन्स होता है बच्चे जब किसी भी चीज का कोई पार्टिकुलर स्ट्रक्चर नहीं होगा, जब कोई भी चीज संरचना विहीन होगी, तो उस कंडीशन में हम उसे अमॉर्फिक के नाम से जानेंगे। आई होप आपको ये सारे ROOT WORD से संबंधित words आसानी से समझ में आ रहे होंगे। बात करते हैं बच्चे हम लोग थोड़ा सा phobia के बारे में। अगर आपको याद आ रहा होगा तो मैंने आ, आप लोगों को phobia पे एक पूरा वीडियो बना के रखा है। मैंने आप लोगों को क्लासेस phobia की दी हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप लोग जाकर देख सकते हो, हमारे चैनल पे ये वीडियो आपको अवेलेबल मिलेंगे और मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसको दे दूंगा। आप देखोगे मैंने वीडियो phobia पे काफी ज्यादा रख रखा है, लेकिन यहां पर चूंकि आया है तो मैं थोड़ा समझा दूं कि phobia का मतलब बच्चे डर से होता है। जब किसी भी चीज को लेकर एक्सट्रीम आपके अंदर फियर हो या डिसलाइक हो तो उसे हम लोग phobia के नाम से जानते हैं। जैसे हम जू phobia की बात करते हैं, जैसे जानवरों का डर, फियर ऑफ एनिमल्स। एंड्रो का मतलब चूंकि होता है बॉयज या मेल से, तो अगर कोई लड़की ऐसी है जो कि पुरुषों से नफरत करती है या फिर उसको उससे डर है, तो उस कंडीशन में हम उसे एंड्रोफोबिया के नाम से जानते हैं। इसी कंडीशन को अगर हम उल्टा कर दें और हम कहें गाइनो का मतलब होता है गर्ल से, और कोई व्यक्ति ऐसा है जो महिलाओं को डिसलाइक करता है, उन्हें पसंद नहीं करता है, तो उस कंडीशन में हम इसे गाइनोफोबिया के नाम से जानते हैं।
Pedo is the root word of child. Pedo का मतलब बच्चे से होता है, इसलिए अगर कुछ लोग ऐसे हैं जो बच्चों को पसंद नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में लोगों को पेडोफोबिया है। तो एंड्रोफोबिया पुरुषों से डर, पुरुषों को ना लाइक करना, उसके अलावा गाइनोफोबिया महिलाओं से डर, महिलाओं को नहीं लाइक करना, और पेडोफोबिया की अगर हम बात करते हैं तो हम कंडीशन उसको रखते हैं जहां पर बच्चे को लाइक नहीं किया जा रहा है। डेमोफोबिया की बात करते हैं दोस्तों। डेमो, डेमो का मतलब किससे होता है बच्चे? पीपल से होता है। डेमो का मतलब होता है पीपल से। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई इंसान ऐसा है जिसको लोगों से, लोगों की भीड़ से, लोगों के पब्लिक से, मतलब पब्लिक के एक साथ जमा होने से क्या होता है, डर लगता है। अगर किसी व्यक्ति को लोगों के जमा होने से, एक साथ गैदरिंग से डर लगता है तो इसे हम डेमोफोबिया के नाम से जानते हैं। It means the one who fear of public speaking. इस व्यक्ति को लोगों के सामने अपनी बात कहने में डर लगता है। कई लोग हैं जो अपने विचार बहुत अच्छे रखते हैं, अपनी बातें कहना चाहते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर उन्हें मंच पर लोगों के सामने अगर कहा जाए कि आप अपनी बात रखिए, तो वो कंडीशन में वो अपनी बात रखने से डरते हैं। वो भूल जाते हैं कि हमें कहना क्या था और हमारे, हमने कितनी लाइनें याद रखी थी लोगों के सामने बोलने के लिए। काफी आसान था ये काम, लगता है कि चलो भाई कुछ नहीं होगा, इतने सारे लोग बैठे होंगे, मैं जाऊंगा अपनी बात कह दूंगा। लेकिन मंच पर खड़े होकर बोलना, पब्लिक स्पीकिंग करना कोई आसान काम नहीं है। वो इतना आसान काम नहीं है अपने आप को, अपने भावों को, अपने विचारों को लोगों के सामने प्रेजेंट करना। तो अगर कोई व्यक्ति इस चीज से काफी डरता है, अपने एक्टिविटीज को, अपने स्पीच को, अपने स्पीकिंग को अगर वो लोगों के सामने नहीं रख पाता है, तो बच्चे हम इसे डेमोफोबिया के नाम से जानते हैं। मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको पब्लिक स्पीकिंग से या कह लीजिए लोगों से डर लगता है, क्योंकि होता क्या है कि उस दौरान सभी लोग आप ही को देख रहे होते हैं और उस समय सभी नजरें, निगाहें जब आप ही पर होती हैं तो कहीं ना कहीं घबराहट महसूस होती है। तो बात करते हैं दोस्तों, इसके बाद हम लोग क्रेसी के बारे में। क्रेसी मीन्स होता है गवर्नमेंट, जिससे काफी ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। क्रेसी का मतलब अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट या सिस्टम से होता है। आइए दोस्तों हम लोग जल्दी से बात करते हैं वो कौन-कौन सी जगहें हैं जहां पर हम लोग देखेंगे तमाम तरह के कैसे सरकारों को या सिस्टम को। पहले नंबर पे है डेमोक्रेसी, जो हमारे देश में भी देखने को मिलती है। डेमोक्रेसी का मतलब होता है demo plus cracy means government of people, मतलब ये शासन हो जाता है किसका, जनता का शासन। तो जनता के शासन को हम लोग डेमोक्रेसी के नाम से जानते हैं। सेकेंड नंबर पे लिखा है ऑटोक्रेसी। ऑटो।
ऑटो की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो ऑटो का मतलब अगर देखा जाए तो इसका मतलब हो जाता है इटसेल्फ से। इटसेल्फ का मतलब हो गया कि कोई भी चीज अगर स्वयं से कार्य कर रही है, अगर आप कोई भी शासन चला रहे हो और उस शासन चलाने के दौरान दोस्तों आप स्वयं नहीं, मतलब दूसरों से राय नहीं ले रहे, दूसरों से बात नहीं कर रहे, उनकी चर्चाएँ नहीं कर रहे, बल्कि आप स्वयं की डिसीजंस को ले रहे हो, मतलब आपने जो सोच लिया, आपने जो मन में बना लिया, उसके हिसाब से डिसीजन ले रहे हो, तो हम इसे ऑटोक्रेसी के नाम से जानते हैं। Auto plus cracy means dictatorship, kingship, when one person rules the whole government और सिस्टम। जैसे हम बात करते हैं नॉर्थ कोरिया और तमाम देशों की, जहां पर डिक्टेटरशिप, जैसे जर्मनी में पहले था ऑटोक्रेसी थी, और जहां पर आप देखते थे कि एक व्यक्ति द्वारा ही शासन किया जाता था, ये काफी टायरेंट होते हैं, ये लोग जो डिक्टेटर होते हैं, ये सरकार अच्छी नहीं मानी जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं थियोक्रेसी की, मैंने पहले भी कहा है कि थियो का मतलब भगवान से होता है, क्रेसी का मतलब शासन से होता है, और भगवान के शासन को हम लोग थियोक्रेसी के नाम से जानते हैं। प्लूटोक्रेसी की चर्चा अगर हम करते हैं, हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जहां पर हम चर्चा करते हैं प्लूटोक्रेसी के बाद से। प्लूटो को याद रखो बच्चे कि प्लूटो का मतलब होता है वेल्दी पीपल, अमीर लोग। प्लूटो का मतलब होता है अमीर लोगों से। तो जब भी हम बात करते हैं अमीर लोगों को, जहां पर कोई भी सरकार अमीर लोगों द्वारा या कह दीजिए कि इंडस्ट्रीज जो है उनके द्वारा चलाया जाता है। मान लो कि हमारे देश की सरकार बड़े-बड़े उद्योगपतियों को दे दी जाए कि अब हमारे देश में कोई जनता वोट नहीं करेगी, आप जो कुछ चुने जो देश के उद्योगपति हैं वही देश को चलाएंगे, जनता के द्वारा कोई प्रतिनिधि चुना नहीं जाएगा। अगर ये तरह की कंडीशन बन जाए तो बच्चों हम इसको प्लूटोक्रेसी के नाम से जानेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो ओलिगोक्रेसी की बात हो रही है। ओलिगोक्रेसी मीन्स का मतलब होता है सेलेक्टेड फ्यू, इसलिए ओलिगोक्रेसी का मतलब होता है दोस्तों ऐसी सरकार जिसे ओलिगार्की के नाम से भी जाना जाता है, मैं यहां लिख देता हूं, जिसे ओलिगार्की के नाम से भी जाना जाता है, ऐसा शासन होता है जहां पर शासन कुछ लोगों के द्वारा चलाया जाता है। जैसे गांव में एक पंचायत होती है, पांच लोग पूरे गांव के आ, समस्याओं पर स, स, ये चर्चाएं करते हैं और उससे एक समाधान निकालते हैं, उनके द्वारा दिए गए ही निर्णय माने जाते हैं। तो इस तरह की कंडीशन को हम ओलिगार्की के नाम से जानते हैं। ओलिगार्की का मतलब यह हुआ कि कुछ लोगों का शासन, जहां पर अगर कुछ लोगों ने कह दिया कि यह डिसीजन होना चाहिए तो लोगों ने उसे मान लिया। तो ओलिगार्की का मतलब हो गया बच्चे ऐसा शासन जो कुछ लोगों के द्वारा चलाया जाता है।
मोमोक्रेसी, मॉब का मतलब होता है बच्चे किससे? क्राउड से। क्राउड जो होगी वो भीड़ होगी, मॉब जो होगा ये उग्र भीड़ को बताएगा। कहने का मतलब बच्चे, mob means crowd, so mobocracy means when crowd takes over government और इन अदर words लॉलेसनेस। बिल्कुल सही है। इसको हम लोग जानते हैं बच्चे भीड़ तंत्र के नाम से। भीड़ तंत्र का मतलब हो गया कि जब किसी देश में कोई सरकार ना हो, लॉलेसनेस हो जाए और जनता क्या करे, वो पूरा भीड़ इकट्ठी हो और जाकर संसद पर वो जाकर और सभी जाकर के स्थानों पर वो जाकर क्या कर ले, अपना अधिकार कर ले और भीड़ कहे कि हम जो अब कहेंगे वही देश में चलेगा, वही हमारे राज्य में चलेगा, वही हमारे क्षेत्र में चलेगा, तो इस कंडीशन को भीड़ तंत्र कहते हैं और ये सरकार अच्छी नहीं हो सकती। इसका मतलब हो गया कि उस जगह पर, उस देश में, उस राज्य में, उस क्षेत्र में कोई भी सरकार नहीं है। तो जब हम बात करते हैं ऐसे सरकार की जहां पर कोई सरकार आपको नहीं दिखेगी और काफी ज्यादा भीड़ जो है वो मिलकर एक फैसला ले लेगी, तो दोस्तों हम इसे मॉबोक्रेसी के नाम से जानेंगे। और मॉबोक्रेसी का मतलब होता है ऐसी सरकार जिस सरकार में भीड़ किसी भी जगह पर शासन करने का काम करती है। चलिए दोस्तों इसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं और कुछ शासन के बारे में, कुछ गवर्नमेंट्स के बारे में हम लोग चर्चा करने का काम करते हैं। जैसे एक दिया है मोनार्की। मोनार्की में अगर आप देखते हैं तो मोनार्क से यह वर्ड बना है। Monarch means top officials like king, so monarchy is the rule of king. Monarch का मतलब होता है सम्राट या राजा से, सम्राट या राजा से। जैसे हमारे देश में पहले राजशाही चलती थी, राजाओं का शासन चलता था, और जब भी किसी देश में राजाओं का शासन चलता है तो उस शासन को हम लोग मोनार्की के नाम से जानते हैं, जहां पर राजा ही सब कुछ होता है और उसके द्वारा चलाए गए शासन, उसके दिए गए निर्णय को जनता फॉलो करती है। इसमें जनता को वोट देने का कोई अधिकार नहीं है। और इन words को आसान याद करना आसान इसलिए है क्योंकि हमें मालूम है कि मोनार्क का मतलब राजा है, तो राजा के शासन को मोनार्की के नाम से जानेंगे। और मैं बार-बार आपसे यही कहूंगा कि जब भी कोई क्वेश्चन एग्जाम में आपके सामने आता है प्यारे बच्चों, तो आपके सामने फोर ऑप्शंस भी होते हैं, तो फोर ऑप्शंस का पूरा ख्याल रखें, ऑप्शंस को ध्यान से देखें, rootwords की मदद लें और जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व करके आप आगे बढ़ें। आगे बढ़ते हैं एनार्की की। अनार्की जिसको हम लोग जानते हैं दोस्तों, हिंदी में अगर बात की जाए तो इसे अराजकता के नाम से जाना जाता है। अराजकता, अराजकता का मतलब होता है lawlessness, it just similar to mobocracy, बिल्कुल सही है। ये अनार्की क्या है या अनार्किस्ट लोग कौन होते हैं? जो लोग ये कह सकते हैं कि कानून को मानने से मना कर देते हैं, और कुछ लोग या कोई व्यक्ति या कोई भी राज्य अगर ये कह दे कि मैं यहाँ के शासन को, यहाँ के नियम को, यहाँ के लॉ को नहीं मानूंगा, तो वह स्थान एनार्की कहलाएगा और वह व्यक्ति एनार्किस्ट के नाम से जाना जाएगा, जो व्यक्ति कानून को नहीं मानेगा। इसके अलावा बात हम करते हैं दोस्तों जेरेंटोक्रेसी की। मैं आपको बता दूं बच्चे कि अभी कुछ देर पहले चर्चा ये हुई है, एंड्रो का मतलब होता है पुरुष से, गाइनो का मतलब होता है विमेन से या कह सकते हैं फीमेल से, पेडो का मतलब अगर होता है चाइल्ड से, तो जेरेंटो का मतलब होता है ओल्ड पीपल से, बूढ़े लोगों से। और जब आप बूढ़े लोगों की बात करते हैं तो बूढ़े लोगों के साथ हम वर्ड यूज करते हैं जेरेंटोक्रेसी। जब भी आप देखोगे, जब भी कोई भी सरकार दोस्तों एजेड या एक्सपीरियंस लोगों के द्वारा चलाई जाएगी, मतलब हम अपनी सरकार उसको चुन रहे हैं जिनकी उम्र सबसे ज्यादा है, जो एजेड लोग हैं, जो इनकी उम्र काफी ज्यादा हो गई है, उनके हिसाब से अगर हम अपनी सरकार चुन रहे हैं या वो शासन हमारे देश में राज्य में कर रहे हैं, तो ऐसे शासन को हम लोग जेरेंटोक्रेसी के नाम से जानने का काम करेंगे। इसके अलावा मेरिटोक्रेसी की बात होती है। मेरिटोक्रेसी का मतलब मेरिट से होता है। अब देखो बच्चे, मेरिट जो होती है वो सबसे अच्छी चीज है कि मेरिट के आधार पर अगर आप उस लायक हो, योग्य हो, तो आपको सत्ता मिलेगी या वो स्थान मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो अगर कोई भी उसके परफॉर्मेंस के हिसाब से कहीं पे कोई स्थान मिलता है तो उसे हम मेरिटोक्रेसी कहते हैं। मतलब वह शासन जो शासन चलाया जाता है किसके द्वारा, तो उन लोगों के द्वारा जो लोग अपने परफॉर्मेंस के दम पे किसी पद पर पहुंचते हैं। बात करते हैं दोस्तों क्लेप्टोक्रेसी की। तो क्लेप्टो का मतलब होता है हमारे यहां पर थीफ से, मतलब क्लेप्टो का मतलब चोर होता है। अगर किसी व्यक्ति को चोरी की बीमारी भी होती है तो उसे क्लेप्टोमेनिया कहते हैं। तो क्लेप्टो का मतलब जो दोस्तों है वो चोरी से है, इसलिए क्लेप्टोक्रेसी का मतलब हो गया कि अगर कोई सरकार थीव्स के द्वारा, चोरों के द्वारा चलाई जा रही है तो हम उसे क्लेप्टोक्रेसी के नाम से जानते हैं। ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी का मतलब बच्चे जो होता है वो होता है टॉप ऑफिशियल्स, मतलब नौकरशाह, अधिकारी। और अगर कोई सरकार हमारे अधिकारियों के द्वारा चलाई जाए, अब आपको कि सर अधिकारियों का शासन क्या होता है? कहने का तात्पर्य बच्चों ये है कि अगर कल से ये नियम बन जाए कि अब जनता द्वारा चुने गए लोगों का कोई कुछ नहीं है, अब जी, किसी जिले में अगर जिलाधिकारी ने जो कह दिया अब उसके ऊपर कोई मंत्री कोई मुख्यमंत्री कुछ नहीं कर सकता। अगर जिले की ने कह दिया जिलाधिकारी ने कि यह होना चाहिए तो वही सर्वोपरि है। तो अगर बच्चे कहीं पे कोई सरकार ब्यूरोक्रेसी द्वारा, ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा, अधिकारियों द्वारा चलाया जाएगा तो हम इसे ब्यूरोक्रेसी के नाम से जानने का काम करेंगे, जिसे हम नौकरशाही के नाम से जानने का काम करते हैं, इसे नौकरशाही कहा जाता है। बात करते हैं दोस्तों ला, लास्ट में एरिस्टोक्रेसी के बारे में। एरिस्टो का मतलब होता है जो कि नोबल पीपुल हैं, जो कि इनको मुहावरे में नो में ब्लू ब्लड कहा जाता है। ऐसा परिवार, ऐसे लोग, ऐसे समाज के लोग जिनको जनता सम्मान देती है, जो कुलीन वर्ग के, अच्छे वर्ग के लोग माने जाते हैं, उनको हम एरिस्टो कहते हैं और एरिस्टोक्रेट होते हैं। और इनके शासन जो चलाई जाती है उसको नोबल फैमिलीज द्वारा कहा जाता है और इसे एरिस्टोक्रेसी के नाम से जानते हैं, जहां पर कोई भी सरकार वहां के कुलीन वर्ग, मतलब वहां के ब्लू ब्लड या वहां के सम्मानित लोगों के द्वारा चलाई जाती है। तो दोस्तों आज की क्लास में हमने देखा कुछ rootwords, जिसके द्वारा मैंने आपको कई सारे words के थ्रू rootwords और कई सारे words दिखाए। मैंने अलग से भी आपको rootwords बताए जिसके थ्रू आपके कई सारे words तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप जरूर हम चाहे इसको लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों को शेयर भी करिएगा और अगर आप, आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि आपके ही सपोर्ट से हम लोग अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं और अपने बच्चों को भी सफलता की राह पर ला सकते हैं। तो मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।